पाउ का दरत ना जाता हो, तो भैस के दूद में खजूर डाल कर पीओ, दरत खत्म हो जाएगा बुढापे में जवानी जैसी ताकत चाते हो, तो जवानी में आलो बुखारा खाया करो कच्चा प्यास खाओ, दिल के धड़कन मैतर होगी जो महिलाएं बालों को काले और घने रखना चाती है, वो नहाने के बाद बालों में नारेल का तेल लगा लिया करे खाली पे दही खाने से खून बनता है, दातों को केड़े से बचाना चाते हो, तो नीम की दातुन कर लिया करो भेड का दूद बालों में लगाओ, आपके बाल घने और मजबूत हो जाएंगे जएदा चीनी वाली चाएप पीने वाले लोग जल्दी मोटापे का शिकार होते है अगर आप खुद को सपने में बस में सफर करते देखे तो समझ लेना कि कोई खुश कबरी मिलने वाली है जब आप बालों को दोले उसके निम्बू के रस को बालों पर लगाए और फिर तॉली से अच्छी तरह से सुखा ले इस उपाय से आपको रूखे बालों के साथी गिरते बालों से भी छुटकारा मिलेगा जिन लोगों को लोबी पी की समस्या हो उन्हें रोज चार चुवारे गरम पानी में विगो कर उसका बीज निकाल कर गाय के दूद में चुवारे डाल कर उपाल ले और इसे चबा चबा कर खाए पैरों पर निम्मू और चीनी रगंडे से पैरों का काला पन डैडी स्किन सेल्स हट जाती है और पैर साफ और फैर हो जाते हैं हफते में एक बार बड़ी लाइची खाने से कभी सांस की बिमारी नहीं होती सर्दी खासी में से खाने से अफ़िट रहेंगे बार बार पेशाब आने के अचुग घरेलू उपाए में काले तिल भुने हुए आधा किलो हावला 150 ग्राम इंदानों में आवशक्ता अनुसर देशी गुड मिला कर 15 या 20 ग्राम के लड़ू बना ले सुबा साम सेवन करें और इसे खाने के आदे घंटे तक पानी ना पिये बस आपकी समझ से जादू की तरह गाहब हो जाएंगी साल में एक बार ही कम से कम पान जामून अवश्य खाएं हमारे भोजन के साथ कई बार अंजाने में बेट में बाल चले जाते हैं और जमा होते रहते हैं यह निकलते नहीं हैं न किसी दवाई से गलते हैं ना अपने आप परंदू पान जामून एक बारी खा लेने पर यह गल जाते हैं मश्रूम खाने से थाइरोइड होने की संभावना घरती हैं इन में मौझूद विटैमिन्स थाइरोइड क्लैट के बहतर फंक्शन करने में सायक हैं तीन मैने तक काली जीरे के नियमिच सेवन से सरी में जम्य हुए अनावशक फैट खटाने में बहत ही सफलता मिलती है काला जीरा फैट को गला कर अपसेस्ट प्रदातों के माध्यम से सरीच से बाहर निकालने में शायक है मौझफली के फायदे मौझफली में तेल का अन्श होने से ये पेट की बिमारियों को खतम करती है इसके नियमिच सेवन से कब्स की समस्या नहीं होती है साथी गैस और ऐसीडिटी की समस्या से भी राहत मिलती है इटली में कैलियोरी की मातरा कम होती है इससे पाचन बहतर रहता है लंबे समय तक पेट भरा रहता है आइरन और फाइबर से भरपूर है इटली गुड़ पेट की समस्याओं से निपटने के लिए एक बेहत आसान और फाइदे मन उपाय है ये पेट में गैस बनना पाचन से संबंदित अन समस्याओं को हल करने में बेहत लाब दायक है खाना खाने के बाद कूड का सिवन पाचन में सयोग करता है बच्चों में सुखा रोग होने पर पाखाना बहुत होता है हड्डिया कमजोर पढ़ जाती है सुखा रोग में टमाटन का सिवन रामबाड है घर में प्लैक हेट्स निकालने के लिए एक चंब सक्कर में एक से दो चुटकी नमक मिल गुटनों पर नेम और गरम ते लगाओ तो गुटनों में दरद नहीं होगा पैदल तेज रफ्थार में चलने से गैस की प्रॉबलम में कमी आती है गैस की दिक्कत खत्म हो जाती है खाली पिर सुबह को दो भीगे हुए अक्रोट खाने से बाल मजबूत होते हैं और चेहर में मौजूद बैक्टीरिया खतम हो जाते हैं इसे मूँ और गले का इंफेक्शन होने का खत्रा कम हो जाता है रात को सोने से पहले इलाइची का सीवन आपके मूँ को रिफ्रेश कर देता है इसे खाने के बाद मूँ से आने वाली प्यास और लेसुन की दुरगन खतम हो ज पूरी नजर लग जाती है तो आपको सोते हुए तक्ये के नीचे पीपल का इक पत्ता रखना चाहिए सुबह इसे पानी में बहा दे विलाइची का सीवन पूर्शों में पूरुष शक्ती को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है इसका लगातार सीवन आपके पूरुष श करने से सीर्दरत गंजापन कमाईयों में बाल सफिद और जहने आधी की शिकायते दूर हो जाती है रोटी को दूद में डूबो कर खाने से बीमारी दूर रहती है और चमडी पूरी नहीं होती जिन लोगों को सर्दी जुखाम ज्यादा होता है उन्हें अपनी डाइट में अंडे का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इससे सरीर को गर्माहट मिलती है प्रेगनेंसी की पहली तिमाई में ब्रूण अस्थीर होता है और गर पात का खत्रा ज्यादा होता है इसलिए ज्यादा देर तक एकी स्तिती में बैठने लगातार खड़े रहने और लंबी या रोज सुबा सुबा गरम पानी पीना शुरू कर दे थोड़े ही दिनों में आपकी स्कीन ग्लो करने लगेगी और कील मुहा से और पिंपल से भी छुटकारा मिल जाएगा किसी भी सबजी का तड़का लगाते समय तेल में सबसे पहले हल्दी पावडर डाले इससे गरम तेल के चीटे नहीं उड़ेंगे अगर आपकी ओरल यानी मुह की सेहत अच्छी है तो आपका सरीर भी स्वास्त रहेगा इसलिए दिन में दो बार ब्रश जबान को साफ और टेंटल से स्वास्त से जुड़े जरूरी कदम जरूर उठाएं रोने से आपको अच्छा मैसूस होता है और तनाव कम होता है और सरीर को सौस्त रखने में मदद मिल सकती है अगर आपका पेट ज्यादा बढ़ रहा है तो लैसुन के रस्ते पेट पर मालिश करें इससे बढ़ता हुआ पेट कम होने लगेगा शावर में गाने से आपकी रोक प्रतिनों तक छमता बढ़ती है आ नहीं होगी कपड़ों पर च्विंगम चिपक जाती है तो सिरके को बाले और उस पर डाले फिर उसे मले च्विंगम लगबग उतर जाएगा हमेशा नेचे की और इस ट्रॉक का इस्तमाल करके फांडेशन लगाए ज्यादा तर लोगों के चेहरे पर बालों की एक पतली ले जावा देती है विटामिन ए से भरपूर होती है जो की सीन को हेल्दी रखता है विटामिन आखों के लिए अच्छा होता है इससे सरीर इंफेक्शन से भी लड़ पाता है ब्रश करते समय हम यह भूल जाते हैं कि से हम काफी समय से इस्तमाल कर रहे हैं औरल हेल्थ के लिए ज़रूरी है कि ब्रश को लगबग हर तीन महने में बदले गोल कपा खाने से ब्लड प्रेशर बैलिंस रहता है और उल्टी डैरिया पीलिया हाथों के सुझन से राहत मिलती है पेट में किसी तरह की परिशानी होने पर निलू पानी कभी नहीं पीना चाहिए इससे मौजू हल्दी का स्वाथ बढ़ जाएगा और सबसी भी खराब नहीं होगी हल्दी के दूद का आयरवेद में बहुत ही बड़ा योगदान है और इसके बहुत से महत्व है हल्दी का दूद कई बिमारियों को जड़ से खतम करने में शहायक होता है साथ में जोडों के दरत गुट् अपन दूर होता है मुंग फली का ज्यादा सेवन करने से कई तरह की एलर्जी भी हो सकती है ऐसे में इसकी इंसे जोड़ी समस्याओं में आपको इसके सेवन से बचना चाहिए लैसुन को ज्यादा दिनों तक श्टोर करना चाहते हो तो उसकी कलियों को छिलकर साफ सुत्रे दिब्बे में बंद करके फ्रीज में रखें ध्यान रहे लैसुन पानी में गिला ना हो और ना ही डिब्बे में नमी हो थाइरोइट के रोगियों को फल और सबस्यों जैसे टमाटर हरी मिर्च और आलू का अधिक सेवन करना चाहिए क्योंकि इन में भरबुर मात्रा में ए माट मन करें वीडियोमें बताई इन अकरी एक सामाने एकारइ के लिए किसी भी विमारी से पीडित होने पर अपने डॉक्तर से सला लेगिये नियम को अपनाए तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही आपको मेरी अकरी कैसी लगी मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना और ऐसी जानकारी और टिप्स की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और हाँ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंज के सा जरूर शेयर करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके और पे क्लिक करें ताकि जब भी मेरी निव वीडियो में अपलोड करू आप तक नोटिफिकेशन पहुच जाए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाब आये और अपना ख्याल रखिए वीडियो देख